हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संपत कुमार। आज के इस वीडियो हम लोग बात करेंगे atal pension yojana के बारे में। atal pension yojana में एक हज़ार रुपया से लेके पाँच हज़ार रुपया प्रति माह तक पेंशन के तौर पे दिया जाता है। ये कौन कौन व्यक्ति को दिया जाएगा, इसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया रखा गया है, ये सभी चीज़ का जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो चलिए इसका Website पे हम जाके आपको हर चीज़ बारीकी से बताते हैं। Atal pension yojana में आपको आवेदन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए।
तो ये देखिए atal pension yojana का ये चार्ट है। इस चार्ट को आपको बहुत बारीकी से समझना होगा, ठीक है। इसमें जो है पेंशन का जो है पांच तरह का स्कीम वो लागू किया गया है। पहला तो स्कीम है कि आप एक हज़ार रुपया पेंशन ले सकते हैं, दूसरा है दो हज़ार, तीसरा है तीन हज़ार, चौथा है चार हज़ार और पाँचवा है कि आप पाँच हज़ार रुपया पेंशन ले सकते हैं। इसमें खास बात एक और चीज़ है जो आपको जानना चाहिए। यदि पेंशन धारक जो भी है उसका मृत्यु यदि पेंशन से पहले हो जाता है तो इसमें जो है उसका जो भी उत्तराधिकार होगा या पत्नी होगा उसको वन पॉइंट सेवन यानी एक लाख सत्तर हज़ार रुपया उसका जो भी उत्तराधिकार है उसको दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यदि कोई व्यक्ति दो हज़ार रुपया महीना वाला पेंशन धारक है तो उसको जो है उसका उत्तराधिकार को तीन लाख चालीस हज़ार रुपया दिया जाएगा। इसी प्रकार तीन हज़ार में है पाँच लाख दस हज़ार और चार हज़ार रुपया महीना पेंशन वाला में है छः लाख अस्सी हज़ार और यदि कोई पाँच हज़ार रुपया महीना वाला पेंशन करवैले है तो उसको आठ लाख पचास हज़ार रुपया दिया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ तो आप समझ गए होंगे। अब आते हैं नीचे, इसमें जो है ना हर एज के बारे में बताया गया है। यहाँ पर अठारह वर्ष जिसका न्यूनतम आयु हो वो व्यक्ति करा सकता है और मैक्सिमम थर्टी नाइन ईयर्स तक का व्यक्ति भी ये योजना का लाभ ले सकता है। हालांकि ये योजना काफ़ी पहले से चल रहा है, लेकिन इसमें नया ये है कि अब आप अपना मोबाइल से खुद से भी ये आवेदन कर सकते हैं बहुत ईजिली, आपको कहीं जाने का आवश्यकता नहीं है। चलिए इसको मैं जो है ना थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छा से हर चीज़ दिख जाए। मान लीजिए यदि कोई व्यक्ति का एज अठारह वर्ष है तो बारह यानी फोर्टी टू ईयर्स बयालीस वर्ष तक जो है उसे मंथली जमा करना होगा बयालीस रुपया, ठीक है। यदि वो क्वार्टरली जमा करना चाहता है तो एक सौ पच्चीस और हाफ ईयरली दो सौ अड़तालीस। ये एक हज़ार रुपया महीना वाला पेंशन यदि लेना चाहता है तो इतना समझिए, महीना है, क्वार्टरली और हाफ ईयरली, ठीक है। यदि दो हज़ार रुपया महीना वाला चाहता है तो उसको मंथली एट्टी फोर और यदि क्वार्टरली चाहता है तो टू फिफ्टी और यदि हाफ ईयरली चाहता है तो फोर नाइन्टी सिक्स, यदि पाँच हज़ार लेना चाहता है तो ऐसा, ठीक है। उसी प्रकार यदि आपका एज मान लीजिए ट्वेंटी फाइव है तो आपको थर्टी फाइव ईयर्स तक जमा करना होगा। यदि आप मंथली ये चाहते हैं तो आपको सेवेंटी सिक्स जमा करना होगा, ठीक है, एक हज़ार पेंशन वाला। यदि आप चाहते हैं कि दो हज़ार पेंशन वाला चाहिए तो आप वन फिफ्टी वन जमा कर सकते हैं। इसी टाइप का ये चार्ट दिया गया है, तो इस चार्ट से आप बहुत ईजिली जो है समझ सकते हैं, ठीक है। इस चार्ट को डाउनलोड करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां से भी इसे डाउनलोड करके ईजिली देख सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं atal pension yojana का ऑफिशियल Website पे।
तो फ्रेंड्स हम आ गए हैं यहाँ पर ऑफिशियल Website पे, ठीक है। इस Website पर आप जैसे आएंगे तो इस Website का लिंक हम वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप यहाँ जो देख रहे हैं open your NPS account, ठीक है, इस वाले बटन पर आपको क्लिक करना होगा। चलिए मैं इस वाले बटन पर क्लिक करता हूँ। इस वाले बटन पर क्लिक करते ही आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आना है नीचे, ठीक है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा अटल पेंशन योजना। आप यहाँ जो देख रहे हैं अटल पेंशन योजना, ठीक है, इसमें आप आवेदन करेंगे तो इसके लिए आपको ये वाले बटन पर क्लिक करना होगा, अटल पेंशन योजना वाला बटन पे। इस पर यदि आप क्लिक करेंगे तो अटल पेंशन योजना रजिस्ट्रेशन देख रहे हैं, इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हर चीज़ इसको बारीकी से आप देख सकते हैं कि ई के वाई सी मोड से आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं अप्लाई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करता हूँ। अप्लाई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना बैंक डिटेल डालना होगा। आप अपना बैंक डिटेल वही यहाँ पे डालें जिस बैंक पे आप पेंशन का राशि लेना चाहते हैं, या फिर आप जो बैंक से पे एवरी मंथ करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप अपना जो है बैंक चूज कर लेंगे, कौन सा बैंक है, एस बी आई है कि एच डी एफ सी है। यहाँ देख लीजिए काफ़ी सारा ऑप्शन है, ठीक है। आपका जो भी बैंक है वो आप यहाँ से चूज कर लेंगे। मान लीजिए मेरा बैंक ऑफ इंडिया है, बैंक ऑफ इंडिया चूज कर लिया। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर देना होगा, यहाँ पर ईमेल आईडी डालना होगा और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना होगा जो रजिस्टर्ड है आधार कार्ड पे, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर लास्ट डिजिट जो है आधार नंबर का यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है चूज फाइल। यहाँ पर चूज फाइल करके आपको अपलोड करना होगा अपना आधार कार्ड। आपको ध्यान में रखना होगा कि आधार कार्ड जो आप अप्लाई यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपको जिप फाइल में होना चाहिए, ठीक है। यदि जिप फाइल में नहीं है आपका आधार कार्ड तो आपको दिक्कत हो सकता है, तो हम आगे आपको बताते हैं कैसे करना है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे ये कैप्चा जो देख रहे हैं इसमें डाल के आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे यदि आपके पास जिप फाइल नहीं है तो आप यहाँ जो क्लिक हेयर है इस वाले बटन पर आपको एक बार क्लिक करना होगा। इस वाले बटन पर आप जैसे क्लिक करेंगे, कभी-कभी ये Website खुलता नहीं है, जैसे अभी नहीं खुल पा रहा था। आप आएंगे नीचे तो यहाँ से आप अपना आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना आधार नंबर लिखना होगा, या आपके पास वर्चुअल आईडी है तो आप यहाँ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो कैप्चा कोड देख रहे हैं वो कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल करना होगा। उसके बाद सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करना होगा। आप जैसे सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक था उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी की मदद से आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अब बहुत व्यक्ति का क्वेश्चन होगा कि मेरा आधार कार्ड में मेरा मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, तब हम कैसे डाउनलोड करें। तो आपको बता दें इस टॉपिक पर मैं पहले वीडियो बना दिया है कि आप आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। साथ ही साथ यदि आपका आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो ऐसी स्थिति में कैसे आप उसे लिंक करवा सकते हैं मोबाइल नंबर को, ठीक है। तो इस वीडियो, इस टॉपिक पर मैं पहले वीडियो बना दिया है, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके इजीली देख सकते हैं और हर चीज़ को समझ सकते हैं।
ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना आप अपना अटल पेंशन योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पे यदि कंटिन्यू करेंगे सब डिटेल डाल के तो आपका आवेदन हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली हो गया। अब मान लीजिए यदि आप दो साल, तीन साल, चार साल कुछ दिन तक आप अटल पेंशन योजना में कुछ राशि जमा किए और आपको बाद में मन होता है कि नहीं इसे हम बंद करवाना चाहते हैं, तो इसे बंद भी करवा सकते हैं। आपका जो भी बैंक होगा आप वहाँ पे बात करेंगे बैंक में और ये जो है क्लोज हो जाएगा। उसके बाद जितना आपने पैसा उसमें जमा किया अटल पेंशन योजना में, इंटरेस्ट सहित आपको वापस कर दिया जाएगा। यदि आप अटल पेंशन योजना में रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो आपको एक कार्ड भी दिया जाता है, ठीक है। तो इससे पहले मैंने जो आपको बताया था हेल्थ कार्ड वगैरह के बारे में, उसी टाइप का कार्ड यहाँ पे दिया जाता है।